हाई गाईज आज हम देखेंगे बागरीज कॉन फ्लेक्स का रिव्यू यह सुपर सेवर पैक है 800 ग्राम्स का पैक है ओरिजिनल और हेल्टियर कॉन फ्लेक्स हैं इसमें कुछ भी मिला हुआ नहीं है जैसे कॉन फ्लेक्स होते हैं विल्कूल वैसे हैं 10% एक्स्ट्रा है इसमे मैंने इसे Amazon से पर्चेस किया था यह मैं लिंक आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी यह देखिए बागरीज कॉन फ्लेक्स 800 ग्राम का इसमें 10% एक्स्ट्रा है MRP जो है इसकी वो 290 रुपीज है और जो हम पुझे पर्चेस प्राइस मिला है वो 145 145 अगर एक बार पर्चेस करते हो अगर आप इसके लिए मतली सब्सक्राइब कर लेते हो तो आपको एडिशनल 5% और 10% डिस्काउंट भी मिलेगा और आप अगर चाहो तो इसमें फ्रेश फ्रूट्स और ड्राइ फ्रूट्स भी डाल सकते हो तो इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा आए देखते हैं पैक के पीछे क्या-क्या इन्फोर्मिशन दी हुई है यह है जिप लॉक वाला पैग है यह इसको मैं जब खोलूंगी तब दिखाऊंगी आपको इसमें जिप लॉक कहाँ पर है यहाँ पर इसका वो दे रखाई कि हेल्दी स्टार्ट आप दे है गोल्डन कॉंस है वो तो मैं पैक खोलने के बाद ही बदा चलेगा यहाँ पर स्टोरेज इंस्ट्रक्शन जब भी आप इसे खोल ले उसके बाद आप इसे ठंडी ड्राई जगह में रखेंगे और पैकेट खुलने के बाद आप इसको 30 दिन के अंदर अंदर खतम करेंगे यहाँ दिये हुआ है प्राईज MRP जो हम अल्रेडी डिसकस कर चुके हैं और इसका नेट वेट है 880 ग्राम 800 ग्राम का पैक है 80 ग्राम फ्री है यहाँ पर दिये हुए इंग्रियेंट्स इसमें कॉन है वीट फाइबर है यह सारी चीज़े हैं यहाँ पर दिये nutritional information 30 ग्राम की एक serving में 110 calories है आईए अब जल्दी से इसको open करते हैं तो इसको open करते हैं ध्यान रखेगा यहाँ पर एक निशान दिया हुआ है हलका सा cut आपको वहीं से cut करना है अगर आपने नीचे से काट दिया तो zip lock कट जाएगा फिर आप इस pack को यूज नहीं कर पाऊगे तो जो निशान है वहीं से इसको काटे और यह देखी यह है इनका zip lock तो आप इसमें से konflakes निकाले और उसके बाद zip lock लगा दोगे तो यह बिल्कुल क्रंची और वैसे ही बने रहेंगे फ्लेक्स का साइज मुझे मीडियम लग रहा है और पैक के बीच में कुछ टूटे हुए फ्लेक्स भी है पर वो चीज इतना matter नहीं करती इसका टेस्ट जो है काफी क्रंची है और पिल्कुल प्लेन टेस्ट है कुछ भी added इसमें flavor नहीं है तो आप इसे रूखे भी ऐसे से बोडिकार ही ओपों हुआ है अब आपकी आईडिया हो गया गया होगा इसको खाने के दो तरीकाइं आप गरम दूद में खा सकते हry अए थंड़ १ूद मे अच्म्रव course दिखाते हूं और आप इस तरह से 2 session जरूत राई कीजिए गां जिस तरह से मैंने किया है इस तर अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए बादाम, आप चाहें काजू, किश्मिश भी डाल सकते हैं, थोड़े से फ्रेश फ्रूट्स जो भी आपको पसंदो, और हनी डालेंगे हम इसको थोड़े सा मीठा करने के लिए, यह है हमारा हेल्दी और टेस्टी ब्रेकफस्ट, इसको ख बाई!